इतने सारे डाल कैसे साफ होंगे कैसे निखरेंगे इतने मेले कपड़े आपकी परेशानी का सिर्फ एक ही हल जीनियस क्लीन वाशन पॉडर जो करे अच्छी दुलाई और रंगों की हफाध बिस्मिल्लाइब रही असलाम अलेकूल नाजी मैं हूँ आपका मेजमान गुलाम द मेज़ूर नाम है हनी जट साबा आज यह उन से बात करते हैं उनकी जिंदिगी के बारे में पुछते हैं और उनके प्रफेशन के बारे में पूछते हैं कि कैसा एक्सप्रेंस हैं और कैसी इस लाइफ में है अचा पीसी वर न्यूस पर पहला आपका इंटर्व्यू है और आपको इंटर्व्यू के लिए आए हैं तो पहले तो यह बताइए गर आपका किस शहर से बिसिकली तालोत है यह फैसला बात से इस परफेशन में कब से हैं पर करीब दो हजार ग्यारा में इंकर गिगी गगा अचा दो हजार ग्यारा से इस प्रेशन में तो इस माशाला दो हजार चौबिस के आ रहा है तेरा साल हो गए हैं आप तो पताइए गया किसा एक्स्पीरियंस रहा और इसमें क्या स्कोप हैं आगए इसमें तो यह हैं मैंने बीच में छोड़ दिया था कुछ तकरीबन पां कि अपने काम के लिए अब आते हैं तो पहले हमें डरना पड़ता है इस वाश्रेकर ना कि हम जाएंगे आगी कैसे नूग होंगे क्या है क्या नहीं आप कर रही ही थी जब पहँरे पश्चे साल पेले गैड़ से पहले तो आपने यह बताया के पहले लोगों के और क्या डि इतने के लिए लोग आते हैं इस चीज़ को कुछ हमारे ड्रामे के अंदर भी कुछ ऐसी बाते हैं और ऐसे काम हो जाते हैं जिससे ना मुझे खुछ समझ नहीं आ रही कि ये वह काम रहा ही नहीं है मैंने तक्रीबबन 2011 में शबनम अप्रपती होगा पहले था अब खत्म हो चुका है उसमें जो मैंने काम किया है वही बस सारा कुछ था अब कुछ भी लिए तो मुझे इस चीज़ की समझ भी आज तक आई है कि आगे चल के क्या होगा यह ही हालात रही तो फिर तो रूश के ल स्यव्या вाला पर तूश कि पती यह चो चैश्धा बहुत देर बाद हाइं तो इसकी क्या वजुहाद थे स्यॉज़ कि पत्ण वाहत बाहर शाइड़ों करें क्या कोई वजभात को चाहए आपको पता यहांपे जो हमारें माशाला ठीटर है कि लदक है तो उसको जो पेमल शुमत होती है, वो उठा के इंसे पैंग दिए, वो किते बस लड़की आया और अपना फ्री काम करके चली जाए, तो ऐसे तुरी नहीं होता है, हम लोगो इतनी स्ट्रगल करके हम लोग आगे आती हैं, कि हम लोग अपना फ्यूचर बनाएंगे, कुछ प् इसमें क्या रोल अदा करेंगे? जी, इसमें मैं इसके चाचे के बेटी कर अदा करीगी है, तो क्या कहानी है इसमें, आप काल पहला दम जो कुछ तीन महीने पहले भी मैंने ये ड्रामा कहता, अब वही ड्रामा है पर रुपेड किया है, इसको चेंज करके ना, अच्छा, उसी करेक्टर को आपको सीजन टू में ले गया है, जी, अच्छा, यानि कि उसी को रिपीर गया, अच्छा, इसके जो ड्राक्टर और राइटर रैटर है थी, साब रसर्व साब है, तो साब रसर्व साब के साथ कैसा एक्स्पेरियर्स है आपका काम करने का? जी, मैं उनकी साथ है, बिल्कुल साथ है, उनके साथ मैंने काम किया, उसके बाद मैं काफी अर्सिद रासबाद इद पर इन्नोईद की आँपर है, इसी ठेकर माँ, और बाकी अपने अपना तरीका है, काम करने का, अपना अपना अंदाज है सब का, किस तरीके से चलना है, किस तरीके से आपके प्रिस सोच और नजरियट मैडम नर्गस की बात किया आपने वह लेजन्ड थाना इस परफेशन का और तब कैसे लोग भी नहीं आए अतनी तदाद भी नहीं आती और वैसा काम भी नहीं रहा है थे नहीं बिलकुल नहीं है वह फाम प्राईी नहीं है जो मैंने उनके तो मैंने वह मेरे साहती थी मेरी वो सिस्टर का रोल अदा कर दी मैंनी, तो माचालला काफी उनके साथ एक अच्छा स्पेर्श रहा के वो सिनियर हमारी और उनके साथ तो हर एक लिड़की का अफ़ाव होगा ना वो काम करना चाहिए और मैंने इंके साथ काम के मुझे बढ़ अच्छा लगा इस बार का और तब वो काम और था, अब काम और है यहाँ पे पब्लिक के हवाले से पब्लिक चेंज हो गई है, ड्रामे में हमारे जो डिरेक्टर, सारे वो एक्टर हम सब चेंज हो चुके है अच्छा, फ्यूचर प्लैनिंग्स क्या है, क्या करना चाहते है अच्छा लगा इस बीड, और मेरे वो खाब है वो बस पूरी हो जाए यहाँ अच्छा वाद की आडियोंस को क्या परगाम दना चाहेंगी इस बहुत उस्ते लोग है, बहुत प्यार वह बहुत मुछत करते हैं, और मैं यहाँ पर आई हूँ, ठीक है, और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि ये पबलेक जिए तबारा वो आती है मैं आती हूं बहुत दूश्च होते हैं कि वह तुबारा अगी करता है और मैं काफी एसा ग्रास बात आई हूं तो मैं फैसलावाद काम करूं तो फिर तुबारा आगी है ना दूए ये ती मेरे साथ हनी जट साह है तो मैं हो सकता है ये पेल दी जो